नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, हम लोग जो रसायन विज्ञान में वन लाइनर प्रश्नों की श्रृंखला हमारी चल रही है, उसी श्रृंखला को दोस्तों आगे बढ़ाते हुए आज यह हमारा तीसरा भाग है। तो दोस्तों, इसको आज हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। आप लोग भी वीडियो के साथ अंत तक ज़रूर बने रहें और इन प्रश्नों को आप भी कहीं नोट कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये प्रश्न जो हैं आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं हमारा पहला प्रश्न है, नींबू के खट्टे होने का क्या कारण है? नींबू के खट्टे होने का क्या कारण है? तो दोस्तों नींबू के खट्टे होने का कारण है साइट्रिक अम्ल C six H eight O seven. तो नींबू के खट्टे होने का कारण है साइट्रिक अम्ल। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा प्रश्न है, वह जलीय विलयन जो लाल लिटमस को नीला कर देता है क्या कहलाता है? तो यह तो आपको पता ही होगा कि जो क्षार होते हैं हमारे, वह लाल लिटमस को नीला कर देते हैं और जो अम्ल होते हैं वह नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। तो जो क्षार हैं वो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, कठोर शारीरिक परिश्रम के पश्चात थकान महसूस होने का क्या कारण है? जो जब हम लोग कठिन परिश्रम करते हैं उसके बाद दोस्तों हम लोगों को थकान महसूस होती है, तो उसका कारण क्या है वही पूछ रहा है। तो दोस्तों उसका कारण होता है मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड का संचय। तो मांसपेशियों में जब लैक्टिक अम्ल का संचय हो जाता है तो तभी दोस्तों हम लोगों को थकान महसूस होती है। अगला प्रश्न दोस्तों है, फोटोग्राफी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? फोटोग्राफी में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों फोटोग्राफी में ऑक्जेलिक अम्ल C two H two O four, तो इसका प्रयोग किया जाता है। फोटोग्राफी में ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, बेकिंग पाउडर के निर्माण में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो बेकिंग पाउडर के निर्माण में टार्टरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। किसका? टार्टरिक अम्ल का। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, पेय सोडा की रासायनिक प्रकृति कैसी होती है? जो पीने वाला सोडा दोस्तों होता है उसकी रासायनिक प्रकृति कैसी होती है? तो यह दोस्तों अम्लीय होती है। अगला प्रश्न दोस्तों, oil of vitriol, oil of vitriol किसे कहते हैं? तो दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल को ऑयल ऑफ विट्रियाल कहते हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल, इसका रासायनिक सूत्र H two S O four होता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों सेब में मैलिक अम्ल पाया जाता है। मैलिक अम्ल C four H six O five.
अगला दोस्तों प्रश्न हमारा, रसायन उद्योग में कौन सा अम्ल तेजाब के रूप में जाना जाता है? तो रसायन उद्योग में जो तेजाब है वह दोस्तों H two S O four को कहा जाता है, सल्फ्यूरिक अम्ल को। आगे दोस्तों देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम। तो विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, नीला थोथा क्या है? नीला थोथा क्या है? तो दोस्तों कॉपर सल्फेट को ही हम लोग नीला नीला थोथा बोलते हैं। कॉपर सल्फेट रासायनिक सूत्र दोस्तों C U S O four into five H two O. अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, ऐसा अम्ल जिसमें ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है। तो ऐसा अम्ल कौन सा है जिसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थित होती है? वह दोस्तों हमारा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, इसमें ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है। अगला दोस्तों प्रश्न है, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए किस क्षारक का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का प्रयोग किया जाता है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, अम्लीय विलयन का पीएच मान। तो दोस्तों जो अम्लीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से कम होता है, सात से कम दोस्तों होते हैं अम्लीय हमारे विलयन, और जो सात से अधिक होंगे वह दोस्तों क्षारीय विलयन होंगे। या तो ये चीज़ आपको पता ही होगा। और जो दोस्तों सात हो, जिस जो सात होता है या दोस्तों हमारा उदासीन होता है, सात जो है उदासीन होता है, सात से कम दोस्तों अम्लीय विलयन होता है और सात से अधिक क्षारीय विलयन। आगे दोस्तों देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, क्षारीय भूमि सुधारक के रूप में कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है? क्षारीय भूमि सुधारक के रूप में कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसमें calcium sulphate C A S O four का प्रयोग किया जाता है, कैल्शियम सल्फेट का। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, दूध से दही बनाने में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों दूध से दही बनाने के लिए आपको पता ही होगा कि लैक्टिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। लैक्टिक अम्ल, इसका सूत्र क्या है? C three H six O three. तो दोस्तों दूध से दही बनाने के लिए लैक्टिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों बेंजोइक अम्ल, बेंजोइक अम्ल का प्रयोग खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु किया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, स्वचालित वाहनों में प्रयोग होने वाली बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? स्वचालित वाहनों में प्रयोग होने वाली बैटरी में कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है? कौन सा अम्ल प्रयोग होता है दोस्तों? सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four. अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, मृदा में सर्वाधिक अम्ल मुक्त करने वाला तत्व कौन सा है? मृदा में सर्वाधिक अम्ल मुक्त करने वाला तत्व, तो दोस्तों वो तत्व है अमोनियम सल्फेट। अमोनियम सल्फेट जो है वह मृदा में सर्वाधिक अम्ल मुक्त करता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, नींबू, संतरा और टमाटर इनमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों नींबू, संतरा और टमाटर में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। C six H eight O seven, C six H eight O seven या सिट्रिक एसिड दोस्तों जो टमाटर, नींबू और संतरा में पाया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों सिल्वर आयोडाइड, इसका प्रयोग दोस्तों कृत्रिम वर्षा कराने के लिए किया जाता है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, कॉपर सल्फेट का जलीय घोल अम्लीय क्यों होता है? जो कॉपर सल्फेट होता है इसका जलीय घोल है वह अम्लीय क्यों होता है? तो दोस्तों जल अपघटन के कारण जो कॉपर सल्फेट है इसका अम्लीय घोल अम्लीय होता है, जलीय घोल दोस्तों अम्लीय होता है जल अपघटन के कारण। आगे दोस्तों देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, जल की कठोरता किन पदार्थों से दूर की जाती है? जल की कठोरता किन पदार्थों से दूर की जाती है? तो दोस्तों सोडियम कार्बोनेट व कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा जल की कठोरता दूर की जाती है। कैल्शियम कार्बोन, सोडियम कार्बोनेट व कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा। अगला दोस्तों हमारा प्रश्न है, घरों में सिरका कैसे बनता है? घरों में सिरका कैसे बनता है? तो दोस्तों स्टार्च के किण्वन द्वारा घरों में सिरका बनता है, स्टार्च के किण्वन द्वारा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, आंवला पपीता में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दोस्तों आंवला और पपीता में एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड आंवला और पपीता में। सेब में दोस्तों मैलिक एसिड होता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, कोका कोला में किस अम्ल की उपस्थिति के कारण उस, उसका स्वाद जो है खट्टा होता है? तो दोस्तों जो कोका कोला पेय पदार्थ हमारा, इसमें इसमें दोस्तों जो फास्फोरिक अम्ल है H three P O four, इसी के कारण दोस्तों इसका जो स्वाद है वो खट्टा होता है। इसके बाद दोस्तों हमारा आज का अंतिम प्रश्न, शुद्ध जल का पीएच मान। तो दोस्तों उसका पीएच मान सात होता है। शुद्ध जल का पीएच मान सात, मैंने बताया इसका पीएच मान सात है, इसके मतलब दोस्तों यह उदासीन है, यह उदासीन है। और दोस्तों मैंने इससे पहले बताया सात से कम वाला जो दोस्तों है विलयन, वह दोस्तों आपका होगा अम्लीय, और जो सात से अधिक होगा वह होगा दोस्तों क्षारीय। तो दोस्तों आज के क्रम में हम लोग यहीं तक चर्चा करेंगे। इसके आगे दोस्तों हम लोग अपनी अगली क्लास में ऐसे ही दोस्तों आपके लिए बराबर प्रश्न लाते रहेंगे। आप लोग भी दोस्तों वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से देखिएगा, आप लोग इन प्रश्नों को कहीं नोट कर लीजिएगा, नहीं तो एक से दो बार वीडियो देखिएगा, आप लोगों को प्रश्न याद हो जाएंगे। ये दोस्तों आपकी परीक्षा में बहुत ही मदद करेंगे, तो आप लोग इसको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान से पढ़ें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।